Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, कैसे हो आप सब लोग? आज हम लोग रीडिंग करने वाले हैं messages for your love life. चाहे आप रिलेशनशिप में हो, चाहे आप मैरिड हो, ये रीडिंग आपके लिए है। सो, ये रीडिंग जनरल रीडिंग है और timeless रीडिंग है। अगर रीडिंग आप तक पहुँची है तो आपको डेफिनेटली यहाँ से हेल्प और गाइडेंस मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी reading. Messages for your love life. चलिए देखते हैं कि इस टाइम आपके जो पार्टनर हैं वो आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं। So feelings of your partner for you. So we have distorted masculine, luminosity, boundaries. मुझे लग रहा है कि आपके पार्टनर और आप जो है अभी एक दूसरे की वाइब्रेशन मैच नहीं कर पा रहे हो। आपके पार्टनर जो है मुझे काफ़ी लो वाइब्रेशन या लो फ्रीक्वेंसी में नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा बिजी हैं, काम काम काम, ठीक है, उनके पास टाइम नहीं है आपके लिए, या फिर बहुत ज़्यादा एक मिसमैनेजमेंट है टाइम का, बहुत मनी माइंडेड भी लग रहे हैं मुझे ये पर्सन, या उनकी या उनकी काफ़ी स्ट्रगल चल रहे हैं उनकी ज़िंदगी में, उनकी प्रोफेशनल लेवल पे, राइट। और ऑन दी अदर हैंड आप जो हो, आप काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हो, स्पिरिचुअल हो, आप काफ़ी, आपका ऑरा काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, आप ग्रोथ के बारे में सोच रहे हो, डेवलपमेंट के बारे में सोच रहे हो अपने रिश्ते के, राइट। और आप इवन आप सेल्फ लव पे ही फोकस कर रहे हो, आपका फोकस अपने आप के ऊपर भी है कि आप, आप अपना खुद का ध्यान कैसे रखो। बट आपके पार्टनर जो है वो अपना खुद का ध्यान नहीं रख रहे, उनका फोकस जो है वो सिर्फ काफ़ी मटीरियल डिज़ायर्स पे इस वक्त ज़्यादा है। सो मे बी आपके बीच में थोड़ी सी बाउंड्रीज हैं इस टाइम की, मतलब आपने you know एक काफ़ी थोड़े से एक बाउंड्री बना ली है आपने, आपका इंट्यूशन आपसे कह रहा है टू क्रिएट बाउंड्रीज, बिकॉज अभी वो पर्सन उस जोन में है ही नहीं कि वो आपकी बातों को समझ सके या आपके ऑरा से मैच कर सके। तो आपने एक बाउंड्री सी बना ली है अपने दिल के चारों तरफ, तो आप, आप भी उनसे इतना कुछ बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रख रहे हो, या बहुत ज़्यादा आप उनसे बात नहीं कर रहे हो, या बहुत ज़्यादा आप उनको एंटरटेन नहीं कर रहे हो इस टाइम, राइट। जितना अगर वो आपसे बात कर रहे हैं तो आप भी उतना ही लेवल पे आप उनसे बात कर रहे हो। And we have life purpose. I think कि आप और आपके पार्टनर दोनों ही अपने अपने लाइफ पर्पस को ढूँढने में लगे हुए हैं। उनका लाइफ पर्पस कुछ और है, आपका लाइफ पर्पस कुछ और है। आप अपनी तरफ चल रहे हो, वो अपनी तरफ चल रहे हैं, ये चीज़ भी है। And then we have maturity. So I guess कि जब वो लेवल ऑफ मैच्योरिटी आएगा, जब आपके पार्टनर कोई बातें कुछ रियलाइज़ होंगी, तो वो खुद ही आपके पास आएँगे और एक मैच्योर कॉन्वर्जेशन होगा आपके बीच में, और वो डिवाइन खुद ही रियलाइज़ करवाएँगे उनको विथ टाइम। आप जितना पुश करोगे, आप जितना मतलब उनको पोक करोगे ना इस टाइम, तो वो सही नहीं रहेगा। तो जैसे वो कर रहे हैं, जैसे वो जी रहे हैं, लेट हिम हिम और हर बी, ओके। आप अपने काम पे ध्यान दो, वो अपने काम पे ध्यान दो, आप अपने लाइफ पर्पस की तरफ बढ़ो।
चलिए और देखते हैं कि आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होने वाला है आपके लिए, आपके पार्टनर क्या अब एक्शन लेने वाले हैं आपके लिए। We have seven of pentacles. काफ़ी स्लो है ये पर्सन, बहुत सोचते हैं, बहुत सोचने वाले पर्सन है ये। टेम्परेंस, बहुत पेशेंस रख रखा है इस पर्सन ने। Judgement, seven of wands, ace of cups, finally ace of cups, and we have king of wands. तो ये पर्सन जो है ना, ये पर्सन बहुत सोचता है या सोचती है कोई भी फैसला लेने से पहले। मतलब कि अ, अगर आप मैरिड भी हो ना तब भी आप ये ऑब्जर्व कर रहे होगे कि ये जो पर्सन है इनका ध्यान अभी कहीं और चीज़ों पे ही है, इस पे, इस पर्सन का ध्यान अपने अभी मटेरियल डिज़ायर्स पे ज़्यादा है कि मैं कैसे अचीव करूँ, मैं कैसे और पैसे कमाऊँ, राइट। तो अभी ना ये एकदम प्रैक्टिकल वाले जोन में है ये पर्सन, चाहे आप मैरिड हो या नहीं भी मैरिड हो, राइट। तो एक आप थोड़ा सा पेश, थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, थोड़ा सा मतलब टाइम लेंगे ये पर्सन। फिर धीरे धीरे, जैसे कि आप काफ़ी प्रेयर करते हो, मुझे आप में से काफ़ी स्पिरिचुअल वाइब्स आती हैं, तो आप प्रेयर कर रहे हो तो आपकी प्रेयर्स ही इस पर्सन को चेंज करेंगी, आपकी प्रेयर्स ही, आपका लव ही इस पर्सन को वो रियलाइज़ करवाएगा ये बात की लाइफ में बैलेंस ज़रूरी है। Money is also important but relationship is also important. So earth element और वाटर एलिमेंट के बीच में एक बैलेंस कैसे क्रिएट करते हैं, वो आपका प्रेयर ही इस पर्सन को वो रियलाइज़ करवाएगी, बट आपको इस पर्सन के पीछे नहीं भागना है, ओके। एंड देन जजमेंट, तो डिवाइन जब, जब जजमेंट देते हैं तो सब कुछ सही हो जाता है। तो ये जजमेंट आने वाला है और जब भी जजमेंट होगा ना तो अपने आप मतलब उनकी जो सोच है, उनके फीलिंग्स है, उसमें चेंज आना स्टार्ट हो जाएगा और फिर वो आपकी तरफ जो है वो एफर्ट्स अब लगाना स्टार्ट कर देंगे। एस ऑफ कप्स की वो मतलब फिर एकदम मतलब एकदम से बिल्कुल चेंज हो गए कि बिल्कुल प्यार दिखा रहे हैं वो आपके लिए, या you know care दिखा रहे हैं, तो एकदम से एक चेंज आएगा उनके अंदर कि वो भी अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करेंगे आपके आगे, you know आपको बाहर लेके जाएंगे या आपके संग क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे, प्रपोज करेंगे आपको, और फिर फाइनली मतलब वो डिवाइन मैस्कुलिन जो है जो आपको चाहिए, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, राइट, कि जो एक उनकी जिम्मेदारी है आपके लिए भी, वो, वो समझेंगे और फिर उस चीज़ के लिए एक्शन लेंगे, आपके लिए एक्शन लेंगे और फिर वो प्रॉपर मतलब बिल्कुल वैसे बिहेव करेंगे। तो अभी इस, इस पूरे सिनेरियो में आपको नहीं भागना है उनके पीछे, वो खुद आएंगे आपके पास, राइट। और वो प्यार तो करते ही हैं आपसे, बट कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें छुप जाती कभी कभी, कभी कभी वो डिज़ायर्स के पीछे ना वो प्यार छुप जाता है, बट लव है उनका, प्योर लव है उनका भी आपके लिए, और वो एफर्ट्स भी लेंगे आपके लिए, और ये प्यार फिर बाहर आएगा उनकी साइड से भी, और वो, अ, पूरा मतलब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे आपके लिए भी, आपको टाइम देंगे और you know जो भी आपके लिए एक्शन लेना है वो भी लेंगे। यहाँ से देखते हैं और कुछ मैसेजेस आपके रिलेशनशिप के लिए।
So we have free yourself, it's time to take back control of your life. Exactly, आप अपने आप को फ्री कर लो, बिकॉज आप जितना इसके पीछे भागोगे इस पर्सन के पीछे, आप उनके संग रह भी रहे हो, राइट, तो भी आपको बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना है इस पर्सन पे, आपको अपने ऊपर फोकस करना है। आप फ्री योर सेल्फ, आप अपनी लाइफ का कंट्रोल बस अपने हाथ में ले लो। Love yourself first, exactly, your self respect makes you more romantically attractive. तो अगर आपको इस पर्सन को अट्रैक्ट करना है तो अपने आप से प्यार करना स्टार्ट कर दो, ध्यान ही मत दो, अपने ऊपर ध्यान दो, अपनी केयर करो, अपना, अपने लिए रेडी हो, अपने लिए आप जो करना है करो। तो ये पर्सन को ना रियलाइज़ होगा कि आप इनको अटेंशन नहीं देते, तो फिर ये आपके पीछे भाग के आएंगे, राइट? तो आपकी रिस्पेक्ट, आप अपने आप को रिस्पेक्ट करोगे तो और आप और रोमांटिकली अट्रैक्टिव हो जाओगे। Soulmate, yes this is your soulmate. तो एक कंफर्मेशन है कि ये जो पर्सन है ये आपके सोलमेट, तभी आपको इस तरह के लेसन्स बार बार देने देते हैं डिवाइन, बिकॉज ये जर्नी ऐसी होती है। तो yes, this person is your soulmate. And heart to heart conversation, dis-, uh, honestly discuss your feelings with each other. तो उसके बाद ये, uh, जब चेंज आएगा तब ये हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्जेशंस करेंगे आपके साथ, अपनी फीलिंग्स बताएंगे, अपने डिज़ायर्स आपको बताएंगे, यू नो, आपको बताएंगे कि how much they love you, and अभी भी प्यार करते हैं बट बता नहीं रहे, तो, अ, बट वो ओपनली फिर आपको बताएंगे, डिस्कशंस करेंगे आपके साथ। चलिए फिलहाल ये पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं फटाफट से हम देख लेते हैं कि ये पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। So we have you can read my mind. तो आप जो हो आप उनका माइंड रीड कर लेते हो, आप काफ़ी इंट्यूटिव हो, आपको मतलब पता है कि इस पर्सन के दिमाग में क्या चल रहा है, आपको समझ में आ जाता है। Then you are honest with me, तो आप काफ़ी ऑनेस्ट हो, काफ़ी लॉयल हो इस पर्सन के साथ। Then we have you sound sexy over the phone. तो इनको आपकी आवाज़ काफ़ी पसंद है, मैं भी आपको बोल चुके हैं कि आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, जब फ़ोन पे बात करते हो आप तो काफ़ी कॉम्प्लीमेंट दे चुके हैं आपको। यू रिस्पेक्ट माई फैमिली, तो ये आप, आप इनकी फैमिली की भी काफ़ी रिस्पेक्ट करते हो, अगर आप उनकी फैमिली से मिले हुए हो या यू नो लाइक अगर आप मैरिड भी हो तो आप काफ़ी रिस्पेक्ट करते हो इनकी फैमिली की भी। देन यू ट्रस्ट मी, ये जानते हैं कि आप इन पे बहुत ट्रस्ट करते हो, ये जानते हैं कि आप इनका बेस्ट ही चाहते हो। Then you make me a positive person. आपके जब आप इनकी लाइफ में आए हो तो उनकी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज आया है, काफ़ी पॉजिटिव पर्सन बने और धीरे धीरे बन रहे हैं, आप और चेंजेस ला रहे हो, आपका लव जो है वो उनको चेंज कर रहा है। You never let me feel lonely, आपने कभी इनको अकेला फील नहीं होने दिया, भले इन्होंने आपको अकेला छोड़ा है कितनी बार, पर आप हमेशा रहे हो उस पर्सन के साथ। You are crazy and dorky, तो ये आप काफ़ी क्यूट वे में क्रेजी भी बोलते हैं ये आपको कि आप काफ़ी क्यूटली क्रेजी हो। यू आर वेरी फॉरगिविंग, तो अगर कोई गलती भी कर देते हैं तो आप इनको हमेशा माफ़ कर देते हो कि ठीक है कोई बात नहीं। तो ये आपका नेचर है, ये आपका प्यार है उनके लिए, तो ये वो बात जानते हैं कि अगर वो आएंगे आपके पास तो आप उनको माफ़ कर ही दोगे, बिकॉज आप उनसे इतना प्यार करते हो। Okay guys, so I hope कि आपको यहाँ से थोड़ी बहुत गाइडेंस या हेल्प या एडवाइस मिली हो।
ये थी आपकी beautiful C reading and thank you for watching the video. Bye guys, take care.